नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज चर्चा कर रहा हूँ पार्लियामेंट्री कमेटी के एक रिपोर्ट की जो छपा है 27 जुलाई के इंडियन एक्सप्रेस के अंक में। इसमें इस बात की चर्चा की गई है कि All India Institute of Medical Sciences में जो डॉक्टरों का चयन फैकल्टी के रूप में होता है, उसमें शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के कैंडिडेट्स के साथ भेदभाव किया जाता है। उन्होंने स्पष्टता डिस्क्रिमिनेशन और बायसनेस की चर्चा की है और एक अनुशंसा की है, सुझाव दिया है कि जो चयन समिति हो, जो बोर्ड हो, उसमें SC ST का भी रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, साथ ही कैंडिडेट का कोडिंग होना चाहिए। मैं इस संबंध में बिहार का होने के नाते एक चीज़ की चर्चा मैं करना चाहूँगा कि इस पार्लियामेंट्री कमेटी ने बहुत अच्छा सुझाव दिया है कोडिंग का। बिहार लोक सेवा आयोग ने लगभग 10 वर्षों पूर्व ही एक ऐसी पारदर्शी स्थिति पैदा की जो निश्चित तौर पर इंटरव्यू बोर्ड के लिए एक मानक होना चाहिए। मैं तो कहता हूं कि ये मानक होना चाहिए न केवल दूसरे राज्यों के लोक सेवा आयोगों के लिए, वरन मानक होना चाहिए यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के लिए भी। यहाँ पर कैंडिडेट का कोडिंग होता है और कोडिंग के बाद ही कैंडिडेट जाते हैं बोर्ड में, और बोर्ड को भी वो कोड नंबर कैंडिडेट वाइज, मैं समझता हूं कि शायद इंटरव्यू शुरू होने के 5-10 मिनट पूर्व ही दिया जाता है, ताकि कैंडिडेट के आइडेंटिटी के डिस्क्लोज होने की स्थिति किसी भी स्थिति में बोर्ड के मेंबर्स के पास या अध्यक्ष के पास नहीं हो। इसमें मैं एक चीज़ और जोड़ना चाहूँगा कि जो यहाँ के इंटरव्यू की व्यवस्था जो कैंडिडेट्स लोगों ने भी बतलाया है, मैंने कई जगह बात करके भी पता लगाया कि एक इतनी अच्छी व्यवस्था हो गई है कि वहाँ पर कैंडिडेट का कोई बायोडाटा नहीं रहता है बोर्ड के समक्ष, और अनौपचारिक तरीके से ही सही जो आपस में निर्णय है बोर्ड का, आयोग का, कि किसी भी कैंडिडेट से उनका नाम नहीं पूछा जाता है, उनका उपनाम नहीं पूछा जाता है, उनके पिता का नाम नहीं पूछा जाता है, वो कहाँ के रहने वाले हैं वो नहीं पूछा जाता है, उन्होंने पढ़ाई कहाँ से की वो नहीं पूछा जाता है, ताकि किसी भी तरह के बायसनेस का सवाल, प्रेजुडिस होने का सवाल बोर्ड आयोग को नहीं हो, किसी भी बोर्ड को नहीं हो। ये इतनी अच्छी व्यवस्था है कि पार्लियामेंट कमेटी ने जो ये रिकमेंडेशन किया है, तो निश्चित तौर पर बिहार लोक सेवा आयोग का जो सिस्टम है ये मानक होना चाहिए। इस कमेटी ने एक और चीज़ की चर्चा की कि AIIMS में जो 1111 फैकल्टीज़ हैं उसमें 275 और 92 जो एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर के पद हैं वो खाली हैं। ये स्थिति ये कमिटी, पार्लियामेंट्री कमेटी तो सिर्फ AIIMS के लिए कह रही है। उन्होंने यह भी कहा कि SC ST फैकल्टीज़ का जो पोस्ट खाली है उसे 3 महीने में भरा जाए और किसी भी स्थिति में 6 महीने से ज़्यादा खाली नहीं रहना चाहिए। मैं इस में एक नागरिक के नाते यह जोड़ना चाहूँगा कि यह भेदभाव न केवल अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति कैंडिडेट के साथ है, ये भेदभाव मैं समझता हूँ कि अन्य पिछड़ा वर्ग के कैंडिडेट के साथ भी है। और न केवल इसमें, वरन मैं समझता हूँ कि आईआईटी फैकल्टीज़ में, आईआईएम फैकल्टीज़ के सिलेक्शन में या सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में जो एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर का चयन होता है, उसमें भी भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय को निश्चित तौर पर कई बार उन्होंने डायरेक्शन दिया कि एक वर्ष के अंदर सभी खाली पदों को एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर को भरा जाए, लेकिन मैं समझता हूं कि शायद किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में अभी भी SC, ST और ओबीसी का नहीं भरा जा सका है। कारण क्या है कि बोर्ड सीधे लिखती है कि that no suitable candidate was found for the post. Bharat सरकार के शिक्षा मंत्रालय को यह निश्चित तौर पर एक कमेटी बनानी चाहिए सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के अपॉइंटमेंट के लिए, फैकल्टीज़ के लिए अपॉइंटमेंट के संबंध में, आईआईटीज़ के फैकल्टीज़ के अपॉइंटमेंट के संबंध में, एम्स के फैकल्टीज़ के चयन के संबंध में, आईआईएम्स के फैकल्टी चयन के संबंध में कि नॉट फाउंड सुइटेबल का क्या मानक है। क्या यह स्टीरियोटाइप तो नहीं है? इसकी जांच होनी चाहिए और जांच करने पर यह पाया जाना चाहिए कि सही ठीक है तो ठीक है, अदरवाइज एकदम पारदर्शी, एकदम स्पष्ट होना चाहिए कि क्या कारण है कि वो सूटेबल नहीं पाए गए हैं, यह स्पष्ट रहना चाहिए। और अगर शिक्षा मंत्रालय के जांच में यह पाया जाता है कि वास्तव में कोई बायसनेस है तो निश्चित तौर पर ये माइंडसेट को चेंज करने की ज़रूरत है और इस संबंध में भारत सरकार को करिया कड़ा से कड़ा स्टेप लेना चाहिए ताकि SC, ST, OBC के सभी महत्वपूर्ण संस्थानों में जो फैकल्टीज़ के लिए जो मिनिमम रिजर्वेशन का सीट है, नीचे से ऊपर तक प्रमोशन के पदों पर वो भरा जाना चाहिए। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को अवश्य टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय हिंद।